जय महाकाल। अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं और आपकी कोई ऐसी कामना है जो बहुत दिनों से अधूरी है, पूरी नहीं हो पा रही है, चाहे वो जॉब को लेके हो, चाहे आपका धन हो, बिजनेस हो, या फिर आप किसी भी काम के लिए जाते हो वो आपका आपका काम होता ही नहीं है, तो ये वीडियो आपके लिए है। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे समझा रहा हूँ। आप सबको पता है कल है एकादशी का दिन, करके देखिएगा, आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। बस आपको चौखट के बिल्कुल बीचों बीच में एक दीपक लगाना है, आपकी सारी इच्छाएँ पूरी होंगी। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। देखो स्क्रीन पर क्या दिख रहा है, एक आपको दीपक दिख रहा होगा जो कि है आटे का। इसी तरीके से आपको आटे का चौमुखी दीपक बना लेना है, जैसा कि स्क्रीन पर दिख रहा है। आप लोगों ने एक उपाय मैंने बताया था, आपने बनाया भी होगा तो आप सीख गए होंगे। इसी तरीके से आपको बनाना है एक आटे का चौमुखी दीपक। बात आई समझ में? और इसमें क्या करना, एक घी डालना और घी के बाद इस तरीके से बत्ती लगाना है, ठीक है। बत्ती को जलाना कब है समझिएगा, घी इसमें डाल करके और इस दीपक को लेके महादेव के मंदिर पहुंचिएगा। अब देखो रखना कहाँ पे है, कौन सी चौखट पे, ये समझना। देखो एक चौखट तो होता है जो नंदी बाबा के पीछे होता है, जहाँ से आप बिल्कुल एंट्री लेते हैं मंदिर में, है ना। लेकिन एक चौखट होता है जो बिल्कुल महादेव के शिवलिंग के पास जाते टाइम पड़ता है। आपको वो चौमुखी दीपक यहीं पर आपको रखना है, बिल्कुल जो शिवलिंग के पास की चौखट होगी वहाँ पर उस चौखट के बिल्कुल बीचों बीच में आपको उस चौमुखी दीपक को रखना है और उसकी चारों बत्तियों को आपको जलाना है तुमरुका जी का नाम लेकर के। और साथ ही साथ आपकी जो भी कामना हो, जिस भी काम के लिए आप जाते हो, काम आपका ना होता हो, चाहे वो एग्ज़ाम को लेकर के हो, चाहे आपकी जॉब हो, चाहे आपका इंटरव्यू या फिर कोई भी समस्या हो, उस कामना से उस दीपक को तुमरुका जी का नाम लेकर के एकदम बीचों बीच चौखट पे आपको जला देना है। बात आई समझ में? इस काम को आप चाहें तो प्रदोष काल में कर सकते हैं, या फिर आप सुबह के सुबह दस बजे से पहले, या फिर प्रदोष काल में जब सूरज डूबता है उस टाइम कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखो, अब उस दीपक को हटाना कब है समझिएगा। आप बीचों बीच में रख दोगे तो और जितने लोग पूजन पाठ करने वाले होंगे अंदर जा ही नहीं पाएंगे, अरे ये तो दीपक जला दिया बीचों बीच। तो आप वहीं पर खड़े रहना जब तक दीपक जल रहा है। बहुत ज़्यादा मतलब बहुत बड़ा दीपक मत बनाना, छोटा सा ही बनाना ताकि बहुत देर तक नहीं जले, क्योंकि बीचों बीच रखा रहेगा तो और लोगों को भी प्रॉब्लम होगी, है ना। तो आप उसको जलाना और अपनी कामना करके जलाना और तब तक वहाँ पर खड़े रहना ताकि कोई पैर से ना मार दे। जब वो दीपक बुझ जाए तो उसको उठा करके वहीं मंदिर में कहीं पर किनारे रख देना ताकि किसी का पैर ना पड़े, कोई रोके टोके नहीं, ठीक है। इस तरीके से कर लेना, आपकी सारी इच्छाएं पूरी होंगी। इतना पावर होता है, इतनी ताकत होती है तुमरुका जी के नाम में। करके देखिएगा, आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। अगर यह उपाय आप एकादशी के दिन नहीं कर सकते हैं तो आप परेशान ना हो, आप इस उपाय को कभी भी कर सकते हो। जब भी आप किसी काम के लिए बाहर जाओ, इस उपाय को कर लो एक दिन पहले, आपकी सारी इच्छाएं पूरी होंगी। मैंने कोशिश की आपको अच्छा समझाने की, तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। और वीडियो ये बड़ी बन गई है उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। जो भी पूछना हो नीचे कमेंट में पूछिएगा। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।